जब थकान ज़्यादा हो, दाल सब्जी रोटी बनाने का मन ना हो तो यहाँ पर बनाएँ कच्चे चावल से एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी जो मिनटों में बन जाती है और बच्चे हों या बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। साथ ही इसको खाने के बाद पेट तो भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा, आप बार-बार बनाना चाहोगे। झंझट भी कम और आराम ज़्यादा, रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो यहाँ पर आप वीडियो को पूरा देखिएगा, रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। मैंने यहाँ पर लिए हैं कच्चे चावल एक कटोरी। आप मेज़रमेंट अपने किसी भी बर्तन से कर सकते हो। तो एक कटोरी ये चावल है और यहाँ पर मैंने उनको आधा घंटे पहले पानी में भिगो दिया था ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो चावलों को हमें अच्छे से भिगो देना है आधा घंटे पहले। वो अच्छे से जब फूल जाएंगे तो फिर हम उनका पानी निकालने के बाद यहाँ मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी के जार में डालकर इस तरह से इनको हमें यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने चावल डाल लिए। और अब यहाँ लेंगे हम बहुत ही थोड़ा सा पानी, क्योंकि चावल जब पिसता है तो वो एकदम से कच्चा चावल है, चिपकता है। तो अगर आप इसको थोड़ा सा हल्का सा पानी डालकर पीसेंगे तो ये ज़्यादा अच्छे से पिसेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर चावल पीस लिए हैं और ये कच्चे चावल की रेसिपी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए ये बढ़िया सा रनिंग बैटर हो गया है। मैं आपको दिखा देती हूँ ये हमें किस तरह का चाहिए। इसकी थिकनेस बस इतनी होनी चाहिए कि, और अब इसको हम यहाँ पर एक हांडी में पलट लेंगे, क्योंकि अब इसमें जो चीज़ें जाएंगी नॉर्मल सी चीज़ें हैं, सबके घर में आराम से मिल जाती हैं। ये है सूजी। तो जिस कटोरी से आपने एक कटोरी चावल लिया था उसी कटोरी से नापकर आप आधा कटोरी सूजी ले जी ले सकते हो। यहाँ पर सूजी कोई भी चलेगी, मोटी या महीन वाली, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप वो ले लीजिए। अब यहाँ पर जब हम चावल में सूजी डाल देंगे तो ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो अब इसको हमें पतला करने के लिए क्या करना है, तो यहाँ पर पहले ये चीज़ें मैं आपको दिखा देती हूँ, इनकी कटिंग चॉपिंग हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे पतला करेंगे। तो लहसुन, हरी मिर्ची और अदरक, साथ में मैंने kari patta लीव्स भी लिए है। अब हम यहाँ पर लेंगे छाछ, यानी कि मट्ठा। आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दही हो या छाछ हो, दोनों ही चीज़ें हमें यहाँ पर खट्टी चाहिए। तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, जितना भी आपको खट्टा रखना है इस रेसिपी को, आप उस हिसाब से इसमें छाछ या दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको कम खट्टा चाहिए तो आप छाछ में पानी मिक्स कर सकते हैं या फिर कम खट्टी छाछ यहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे ये जब अच्छी सी खट्टी छाछ होती है तब ज़्यादा अच्छा बनता है। अब उसको मैंने साइड में रख दिया है। यहाँ पर ले लिया मैंने एक पैन। पैन में हम डालेंगे तेल। तेल में थोड़ी सी हींग, आधा चम्मच जीरा, राई के दाने और जो हमने लहसुन हरी मिर्ची कट करके रखी है उसको हम यहाँ पर डाल देंगे। तो ये लहसुन अदरक डाल दिया मैंने, साथ में यहाँ पर चली जाएगी हरी मिर्ची और kari patta की लीव्स। ये हम बना रहे हैं एक स्पेशल सा तड़का अपनी रेसिपी के लिए। तो जब लहसुन पक जाए तब आपको हरी मिर्ची और kari patta की लीव्स डालनी है, वरना वो जल जाएंगी और उनका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। थोड़ी सी मैं यहाँ पर चिली फ्लेक्स ले रही हूँ और अब इस तड़के को हम इस बैटर में मिला देंगे जो हमने बनाकर तैयार किया है कच्चे चावल, suji और chhaj के साथ। अभी मैंने यहाँ पर और भी चीज़ें मिक्स करनी है, तो आप वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, तभी आपको ये मज़ेदार सी रेसिपी समझ में आएगी। और जब आप बनाएंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनेगी जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। अब इस तड़के को हमें मिक्स कर देना है यहाँ पर। और यकीन मानिए ये तड़का इस रेसिपी में बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर लेके आता है। तो आप डालने के लिए तो कच्चा भी डाल सकते हैं, पर तड़का लगा कर डालेंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तड़के को मैंने बहुत अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर दिया है, तो अच्छे से आप देख सकते हो कितनी थिकनेस है इसमें। अब मैं डाल रही हूँ नमक। नमक आपको स्वाद के अनुसार ले लेना है। और यहाँ पर अब हम स्टीमर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर जिस जो बर्तन में हम ढोकला बनाते हैं ना, उसमें पानी डालकर यहाँ पर ढोकले वाली बड़ी प्लेट ले ली है और उसमें हम तेल लगाकर उसको अच्छे से ग्रीस कर देंगे। अभी उस बैटर में मैं एक चीज़ और मिलाऊंगी जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और उसी से हमारी रेसिपी टेस्टी और लाजवाब बनकर तैयार होगी। यहाँ पर पहले हमें स्टीमर तैयार कर लेना है और अब मिलाएंगे हम ये लास्ट में eno. तो eno का हमें पूरा सैसे यहाँ पर डालना है, तभी तो हमारी रेसिपी में एक जो जाली पड़ती है और जो सॉफ्टनेस होती है ना वो आएगी। eno के ऊपर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दीजिए ताकि बबल्स अच्छे से फिट जाएं। ये देखिए, तो ये करना कब है आपको, जब आप बिल्कुल रेसिपी बनाने जा रहे हो तभी आपको यहाँ पर eno ऐड करना है, जब आपका पानी अच्छे से बॉयल होने लगे और आपका स्टीमर तैयार हो जाए। तो इसको बहुत अच्छे से मैं फेंट रही हूँ ताकि eno पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पर ये हमारा स्टीमर तैयार है और बैटर को हम यहाँ ट्रे में पूरा का पूरा डाल देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी ट्रे आधी फिल हुई है, क्योंकि जब ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार होगी तो वो बहुत ज़्यादा फूल जाती है और ट्रे हमारी ऊपर तक भर जाएगी। तो यहाँ पर बैटर हमने डाल दिया है। ऊपर से थोड़ा सा मैं इसमें हरा धनिया इस तरह से डाल रही हूँ। डालने के लिए आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हो, आपको अगर टमाटर वगैरह पसंद हैं तो आप वो भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पर सिर्फ हरा धनिया इस्तेमाल कर रही हूँ।
और अब इसको मैंने रखा था पंद्रह मिनट के लिए स्टीम होने के लिए तेज़ आंच पर। तो ये देखिए पंद्रह मिनट में स्टीम होने के बाद हमारा ये कच्चे चावल का टेस्टी सा नाश्ता तैयार हो गया है। और आप यहाँ पर नाइफ़ को डालकर देख लीजिए, नाइफ़ एकदम से क्लीन निकला ही है। और मैंने घड़ी में टाइम देखा था, पूरा पंद्रह मिनट हुआ था। आप देख सकते हैं एक दो मिनट ऊपर नीचे भी हो सकता है बैटर की क्वांटिटी के हिसाब से, जितना भी बैटर हमारा कम ज़्यादा होगा उस तरह से। वैसे ये पंद्रह सोलह मिनट में आराम से पक जाता है। अब आप किनारे किनारे से इस तरह से नाइफ़ लगा दीजिए इसमें बहुत अच्छे से, ताकि किनारियों को बैटर छोड़ दे। इस नाश्ते को ठंडा भी खा सकते हैं, पर गरम-गरम ये ज़्यादा अच्छा लगता है। जब भी आप डिनर या लंच करने जा रहे हो और आपका जब मन है इसको खाने का, आप तभी फटाफट से बनाओ। और बस इसमें किसी तरह का कोई भी हमें वैसी चीज़ नहीं डालनी है कि आपको सॉस डालना है, चटनी डालनी है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसको इसी तरह से इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा पीस निकल कर तैयार हो गया है और आप जाली देख सकते हो कितना ज़्यादा ये फूल गया है। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। तो कच्चे चावल का ये टेस्टी सा नाश्ता एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है और बच्चों बड़ों को सभी को पसंद आता है। जब भी आपका कुछ बनाने का मन नहीं है, मेहनत करने का मन नहीं है, तो आप फटाफट से ये बना लीजिए और इन्जॉय कीजिए ये टेस्टी सा कच्चे चावल का नाश्ता। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।